स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel iLawTalks पर। मैं डॉक्टर इरशाद खानम आज फिर आपके सामने एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। आज हम हिन्दू विधि के अंतर्गत हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 में जो शून्य एवं शुन्यकर्णीय विवाह दिया गया है, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, आज हम उसका अध्ययन करेंगे। इस टॉपिक को पढ़ने से पहले जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं या जो लोग मेरे वीडियोस तो देखते हैं परंतु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोने में एक बेल आइकन दिया गया है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाएगा। चलिए दोस्तों, आज हम चर्चा करते हैं शून्य और शुन्यकर्णीय विवाह की। विवाह क्या होता है? हिन्दू विधि के अंतर्गत विवाह को जन्मजात सात जन्मों का बंधन माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि हड्डी का हड्डी से, मांस का मांस से मिलन विवाह है। हिंदुओं में विवाह एक धार्मिक संस्कार है। हिन्दू विधि जो है वो विवाह को बहुत अधिक महत्व देती है। उनका ऐसा मानना है कि जितने भी धार्मिक क्रियाक्रम हैं वो विवाह के बिना अधूरे हैं। बहुत सी ऐसी क्रियाएं होती हैं जिनमें पति पत्नी का बैठना आवश्यक होता है। बहुत से ऐसे कर्मकांड होते हैं जिनमें कि औरस पुत्र का मतलब जायज़ संतान का होना ज़रूरी होता है। तो विवाह जो है वो एक पवित्र बंधन के रूप में हिन्दू विधि में है। अब विवाह के बाद अगर पति पत्नी की आपस में नहीं बनती है तो उनके पास विवाह विच्छेद का भी आधार है, जो पहले की वीडियोस में मैं आपको बता चुकी हूँ। उन आधारों पर वो तलाक ले सकते हैं, एक दूसरे से अलग हो सकते हैं। अब शून्य और शुन्यकर्णीय विवाह क्या है? तो शून्य विवाह एक ऐसा विवाह होता है जो कि शादी वाले दिन से ही शून्य घोषित होता है, शादी वाले दिन से ही वो शून्य होता है। और शुन्यकर्णीय विवाह एक ऐसा विवाह होता है जो शादी तो लीगल होती है, शादी तो वैध होती है, उसको आप शून्य नहीं कह सकते हो कि हमारी शादी जो है, हमारा विवाह जो है वो शून्य है। आप उसके आधार बताकर और अपने विवाह को शून्य करणी करा सकते हो। तो शून्य विवाह कहाँ दिया गया है? धारा 11 हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 11 के अंतर्गत शून्य विवाह के बारे में बताया गया है। अधिनियम की धारा 11 शून्य विवाह के बारे में उपबंध करती है और हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 5 की उपधारा 1, 4, 5 में वर्णित शर्तों के उल्लंघन में किया गया विवाह पक्षकार की याचिका पर न्यायालय द्वारा शून्य घोषित होगा। धारा 5 में क्या दे रखा है? विवाह की आवश्यक शर्तें। विवाह की आवश्यक शर्तों की उपधारा 1, 4 और 5, ये तीन ऐसी उपधाराएं हैं। अगर इन उपधाराओं की जो शर्तें दे रखी हैं, अगर आप उसका उल्लंघन करके कोई विवाह करते हो तो आपका वह विवाह शून्य घोषित किया जा सकता है।
क्या है धारा पाँच की उपधारा एक, चार और पाँच? पहली, यदि विवाह के किसी पक्षकार ने एक पत्नी एक पति के जीवित रहते दूसरा विवाह कर लिया है, अगर ऐसा व्यक्ति है जो कि पहले से शादीशुदा है, पहले से ऐसी महिला है जो पहले से शादीशुदा है, जिनका एक पहले से पति है या जिनकी पहले से एक पत्नी है और वो जीवित हैं, जब वो दूसरा विवाह कर रहे हैं उस समय अगर वो जीवित हैं और ऐसी कंडीशन में दूसरा विवाह कर लिया जाता है तो दोनों में से कोई भी पक्षकार उस विवाह को शून्य घोषित करवा लेगा, क्योंकि ये विवाह शून्य विवाह ही है। दूसरा है, जब विवाह प्रतिषिद्ध संबंधों के भीतर में हुआ हो। प्रतिषिद्ध संबंध, आप इसके पहले वाले वीडियो को देख लें तो आपको प्रतिषिद्ध संबंध कहाँ कहाँ होते हैं वो समझ में आ जाएगा। जैसे दादी से विवाह, सगी या सौतेली बहन से विवाह, सास से विवाह, ऐसे कुछ रिलेशन होते हैं जिन रिलेशनों में अगर विवाह कर दिया जाता है तो वह विवाह शून्य होता है। तो जब विवाह प्रतिषिद्ध संबंधों के भीतर किया गया हो तो दोनों में से कोई भी एक पक्षकार उसको शून्य घोषित कराने के लिए न्यायालय में जा सकता है। परंतु अगर किसी रूढ़ी या प्रथा के अंतर्गत वह विवाह वैध है तो फिर वह विवाह लीगल हो जाएगा, वैध हो जाएगा और उसको शून्य करनी या शून्य घोषित नहीं करवाया जा सकता है। अगर विवाह जो है मतलब कोई ऐसी प्रथा चली आ रही है किसी के यहाँ या कोई ऐसी रूढ़ी है कि वो उस रिलेशनशिप में जो प्रतिषिद्ध संबंध हम जिसको कह रहे हैं, अगर वहाँ उनकी शादी हो सकती है। जैसे मान लीजिए हिंदू समाज में, हिंदू धर्म में रिलेशनशिप में शादी नहीं होती है। रिलेशनशिप से मतलब है कि सगी मासी की लड़की, सगी अंकल की लड़की, इनमें शादी नहीं होती है। अगर ऐसी शादी होती है तो वह शून्य हो जाएगी। परंतु अगर उनके वहाँ कोई ऐसी प्रथा हो जहाँ पर वो ऐसे रिलेशनशिप में शादी कर सकते हैं तो फिर उनकी जो शादी होगी वो वैध होगी। तीसरा हमारा है जो पांचवा पॉइंट है, उपधारा पाँच जो हमारी है वो है जब विवाह सपिंड के साथ में हुआ हो। सपिंड मतलब अगर हम हिंदू धर्मों में हम देखते हैं तो विवाह के लिए
माता की तीन पीढ़ी और पिता की पाँच पीढ़ियों में विवाह नहीं किए जाते हैं।
जब विवाह सपिंड के साथ में हुआ हो, अगर ऐसी कंडीशन है और अगर ऐसे काम में विवाह हो गया हो तो फिर वह विवाह भी आपका शून्य विवाह कहलाएगा।
उसके पश्चात हम देखते हैं शुन्यकर्णी विवाह। शुन्यकर्णी विवाह जो है वो धारा 12 के अंतर्गत बताया गया है। धारा 12 कहती है, यह धारा 12 में ये उपबंध किया गया है कि विवाह चाहे अधिनियम लागू होने से पूर्व संपन्न हुआ हो या बाद में संपन्न किया गया हो, निम्न आधारों में से किसी भी आधार पर शुन्यकरणी होगा और अकृत्यता की डिग्री द्वारा शुन्यकरणी कराया जा सकेगा। अब कौन कौन से आधार है जबकि आप विवाह को शुन्यकरणी न्यायालय में जाके करा सकते हो। विवाह आपका लीगल है, विवाह आपका वैध है, लेकिन ये आधारों पर आप जाके उस विवाह को शुन्यकरणी करवा लोगे। पहला, प्रत्यार्थी की नपुंसकता। जब विवाह का एक पक्षकार, पति या पत्नी दोनों में से कोई भी एक पक्षकार नपुंसकता के कारण संभोग न कर सकता हो तो दूसरा पक्षकार उस विवाह को शुन्यकरणी घोषित करा सकता है। दूसरा है प्रत्युत्तरदाता की मानसिक अस्वस्थता, मतलब प्रत्युत्तरदाता जो है वो मानसिक रूप से विकृत हो तो याची जो है विवाह को शुन्यकरणी घोषित करा सकता है। चित्त विकृत हो या संतान उत्पत्ति के अयोग्य हो या उन्मुक्तता का दौरा पड़ता हो या मिर्गी के दौरे आते हों, मतलब मानसिक रूप से अस्वस्थ होना चाहिए। पागल व्यक्ति से यहाँ हमारा मुराद नहीं है, यहाँ हमारा कहने का आशय है कि वो मानसिक रूप से अस्वस्थ होना चाहिए, वो संतान उत्पत्ति के अयोग्य होना चाहिए, उसको मिर्गी के बार बार दौरे पड़ते हों या समय समय पर उसको पागलपन के दौरे आते हों, तो ऐसा व्यक्ति के साथ किया गया विवाह शून्यकरणी घोषित कराया जा सकता है। तीसरा हमारा पॉइंट है बल या कपट द्वारा सहमति प्राप्त करना। दोनों पक्षकार में से किसी भी पक्षकार के से अगर जो सहमति विवाह की ली गई है वो बल या कपट के द्वारा ली गई है तो उनका विवाह शून्यकरणी किया जा सकता है। ऐसा विवाह धारा बारह वन खा गा के अधीन शून्यकरणी घोषित कराया जा सकता है। यदि ऐसे विवाह में याची की सहमति बल प्रयोग या कपट द्वारा प्राप्त की गई हो, धारा दो के अधीन संपन्न विवाह के संरक्षक की सहमति बल अथवा कपट द्वारा प्राप्त की गई हो। मतलब कि संरक्षक कब किस कंडीशन में होगा, जबकि विवाह जो है वो नाबालिग का हुआ हो, या विवाह करने के लिए अगर कोई संरक्षक नियुक्त है और उसकी सहमति जो है बल या कपट द्वारा, मतलब कि लड़का लड़की की तो नहीं लेकिन उसके माता पिता की सहमति जो है वो बल या कपट द्वारा ली गई हो, तो भी विवाह जो है वो शून्यकरणी घोषित कराया जा सकता है। जहाँ विवाह शून्यकरणी घोषित कराने की याचिका विचारार्थ स्वीकार नहीं की जाएगी, वहाँ एक वर्ष बाद ऐसी याचिका प्रस्तुत की गई हो। अब यहाँ उन्होंने दो आधार दे दिए हैं जहाँ पर कि शून्यकरणी विवाह को कराने की आपकी जो याचिका है वो स्वीकार नहीं की जाएगी, उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई विचार नहीं किया जाएगा। कब? जब एक वर्ष बाद ऐसी याचिका प्रस्तुत की गई हो या दोनों पक्षकार पति पत्नी के रूप में एक साथ रह रहे हों। चौथा हमारा पॉइंट है, पत्नी का किसी अन्य व्यक्ति से गर्भवती होना। ऐसा विवाह शून्यकरणी घोषित कराया जा सकता है जिसमें पत्नी विवाह के समय पति के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति से गर्भवती हो। धारा बारह दो ख के अनुसार न्यायालय विवाह तभी शून्यकरणी घोषित करेगा जब यह समाधान हो जाए कि विवाह के समय याची को पत्नी के गर्भ की जानकारी नहीं थी। याचिका विवाह की तिथि से एक वर्ष के अंदर प्रस्तुत की गई थी, मतलब जो कोर्ट में याचिका लगाई जा रही है वो विवाह की तिथि से, विवाह की तारीख से एक वर्ष के अंदर अंदर में ही लगाई है। और तीसरा, याची को पत्नी की गर्भवती होने की जानकारी के बाद उसकी सहमति से वैवाहिक संभोग किया है, वहाँ विवाह जो है वह शून्यकरणी नहीं होगा। शून्यकरणी घोषित कराने के लिए यह ज़रूरी है कि उसको पति को पत्नी के गर्भवती होने की जानकारी ना हो, विवाह एक वर्ष, विवाह की तिथि से याचिका एक वर्ष के अंदर लगाई जाए। अगर याची को पता है कि उसकी पत्नी गर्भवती है और उसके बाद भी उसकी सहमति से अगर वैवाहिक संबंध बनाता है तो फिर वो विवाह को शून्यकरणी कराने के लिए न्यायालय में याचिका नहीं दे सकता है। दोस्तों, आज हमने हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत शून्य और शून्यकरणी विवाह को पढ़ा है। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।